हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। दोस्तों, इस Video में हम बात करेंगे mechanical seal के बारे में, centrifugal pump में लगने वाले mechanical seal के बारे में। मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स हैं, उनका ये कहना था कि सर आप इस पर एक Video ज़रूर बनाइए, तो इसीलिए आज मैंने ये टॉपिक सेलेक्ट किया है और ये Video मैं आपको बना रहा हूँ। तो इसमें इसके बारे में जानेंगे हम कि आखिर क्या होता है mechanical seal, कहाँ पे लगता है और इसका क्या काम है, पूरा जानेंगे डिटेल में। तो चलिए Video को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा अंत तक। तो फ्रेंड्स, ये डायग्राम मैंने आपके लिए बनाया है और इसमें मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि आखिर centrifugal pump का mechanical seal क्या होता है। तो mechanical seal नाम से ही क्लियर है कि इसका काम जो है वो सीलिंग करने का है और ये एक मैकेनिकल पार्ट है centrifugal pump का। अब इसके parts के बारे में जान लेते हैं। इसमें दो parts होते हैं। एक होता है इसका स्टेशनरी होता है, जो कि आपके स्टड बॉक्स में ये वाला जो पोर्शन होता है जिसे स्टड बॉक्स कहा जाता है, ये पंप के साथ जहां पर बोल्ट लगे हुए हैं दो, ये स्टड बॉक्स है। यहाँ पर स्टेशनरी वाला जो आपका पोर्शन है वो फिक्स हो जाता है और ये घूमता नहीं है, सिर्फ वहां पर फिक्स बैठा रहता है केसिंग के साथ में। अब दूसरा जो पार्ट है जिसमें स्प्रिंग लगा हुआ है वो शाफ्ट के साथ फिट हो जाता है, टाइट हो जाता है और शाफ्ट के साथ घूमता है, वो एक रोटेटिंग पार्ट है। अब जो स्टेशनरी पार्ट है, स्टेशनरी पार्ट में ओरिंग लगा रहता है अंदर साइड में, ताकि वो शाफ्ट के और अपने केसिंग के बीच से जो लीकेज है उसको अरेस्ट कर सके, क्योंकि शाफ्ट जो है आपका मूविंग पार्ट है और जो आपका केसिंग है वो तो फिक्स रहता है, लेकिन शाफ्ट मूव करता है तो इसलिए वहां पर क्लियरेंस रहता है। उस क्लियरेंस से वाटर जो है या फिर जो भी लिक्विड आप पंप से पंप कर रहे हैं वो लीकेज हो सकता है, तो वो लीकेज ना हो इसलिए इस इक्विपमेंट को यहाँ पर लगाया जाता है। तो इस, इसमें स्प्रिंग इसलिए लगा रहता है ताकि हल्का सा इसको टेंशन में देकर रखा जाए और जो इसका स्टेशनरी पार्ट है वो फिक्स रहेगा, मूविंग पार्ट घूमता रहेगा और दोनों आपस में चिपक कर चलते रहेंगे, जिससे कि क्या होगा, जो भी आपका फ्लूइड है जिसको पंप पंप कर रहा है वो यहां से लीकेज नहीं होगा, साथ में यहां से एयर जो है वो पंप में नहीं जाएगा, यानी कि पंप आपका एयर नहीं ले पाएगा और पंप अच्छे से काम करेगा, पंप की इफिशियंसी भी कम नहीं होगी और पंप पानी भी नहीं छोड़ेगा। अगर कहीं पे लीकेज हो जाता है पंप में तो पंप एयर ले लेता है और एयर लेने की वजह से फिर वो फ्लूइड को पंप नहीं कर पाता है और हमको पता भी नहीं चल पाता है, क्योंकि मोटर हमारा घूमते रहता है तो हमको कोई इंडिकेशन भी नहीं मिलता है। इसीलिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, एक छोटा सा पार्ट है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट इसका काम है।
पंप में, centrifugal pump में लीकेज नहीं होना चाहिए और यही इसका काम है। और इसकी जो स्प्रिंग है उसको टेंशन दिया जाता है, लगभग दो से तीन एम एम तक इसको कंप्रेस करके टाइट किया जाता है। यहाँ पर बोल्ट्स दिए रहते हैं इसमें, इसमें और वो शाफ्ट में फिट हो जाता है। हल्का सा इसके पहले साइज को मेजर कर लीजिएगा आप स्प्रिंग का कि कितना साइज है, और उससे दो तीन एम एम इसको टेंशन में दे करके दबा करके आप टाइट कर दीजिएगा। ज़्यादा टेंशन देना सही नहीं है, क्योंकि ज़्यादा अगर आप इसको कंप्रेस कर देंगे स्प्रिंग को तो स्टेशनरी और मूविंग पार्ट जो है इसका, उसके बीच में काफ़ी ज़्यादा फ्रिक्शन जनरेट होगा, जिसकी वजह से हीट डेवलप होगा और हो सकता है कि आपका जो जो गैप है, सीलिंग है जहाँ पर से स्टेशनरी और मूविंग के बीच में, वहाँ पर डैमेज हो सकता है उसका पार्ट्स, और फिर वहाँ से लीकेज हो सकता है। इसलिए इसको दो से तीन एम एम से ज़्यादा कंप्रेस नहीं करना है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस Video से आप समझ गए होंगे कि mechanical seal का आखिर क्या काम होता है और कहाँ पे लगता है centrifugal pump में। अगर एक परसेंट ये भी ये Video आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट Video में।